दोस्तो ऐसो आराम भरी जिन्दगी कौन नहीं जीना चाहता हाला कि दुनिया भर में कुछ लोग अपने महिनत के दम पे कुछ हद तक ये सारी चीजे अचीव कर भी लेते हैं लेकिन दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जिस सक्स के बारे में बताने जा रहा हूँ उनकी लगजरी लाइफ टैल के सामने तो अच्छे-च्छे भी फेल है दोस्तो मैं बात कर रहूं बुरुनेई के सुल्तान हसनल बोलकिया के बारे में दोस्तों इस सुल्तान की गिंती दुनिया के सबसे रईस सुल्तानों में होती है इस सुल्टान के कुल नेट वर्थ है 33,000 करोड रूपए हाला कि दुनिया में इनसे भी रईस कुछ लोग हैं लिकिन जैसी जिन्दगी ये जीते हैं वैसी जिन्दगी सायद ही कोई दूसरा इंसन जीता होगा दोस्तो इस विडियो में आपको बताऊंगा कि सुल्टान के पास आखिर इतना ज्यादा पेसा आता कहाँ से है और साथ ही साथ हम उनकी कुछ सबसे महेंगी चीजों और खर्चों के बारे में भी जानेंगे तो दोस्तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सुल्तान के पास आखिर इतना ज्यादा पैसा आता कहा से है तो दोस्तो बुरुनेग के सुल्तान हसनल बुलकिया के पास जो सबसे ज्यादा पैसा आता है वो आता है ओल और नैचुरल गैस से ओल रिजर्व और नैचुरल गैस सबसे बड़ा जर्या है इनकी कमाई का फॉब्स के मैगजिन के मुताबिक 2008 में इनकी नेट वर्थ थी 1363 अरब रूपए 1980 तक ये सुल्तान दुनिया के सबसे अमीर इनसान थे और बाद में 1990 में बिल गेट्स दुनिया के सबसे अमीर इनसान बन गए अब दोस्तो हम जानते हैं कुछ सबसे महेंगी चीजों के बारे में जो ये सुल्तान ओन करते हैं नमबर वन पर है ये सोने से जड़ा 2387 करोड रूपए का पैलेस इनका यहाँ पैलेस दुनिया के सबसे आली सान पैलेस की गिंती में आता है इनके इस पैलेस का नाम है इस्ताना नूरुल इमान पैलेस ये पैलेस करीब 20 लाकी स्क्वार फिट की एरिया में बना हुआ है इस पैलेस को 1984 में बनाया गया था और उस समय इसकी लागत थी करीब 2387 करोड रुपए तो आप सोच सकते हो कि आज के समय में ये पैलेस कितना जादा महंगा होगा इस पैलेस में करीब 1788 कमरे और 257 बाथरूम है दोस्तो इस पैलेस का डोम 22 करेट सोने से जड़ा हुआ है ये पैलेस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पैलेस है नमबर टू पर है इनका 7000 लगजरी कारो का कलेक्शन सुल्तान के पास 7000 से भी ज्यादा लगजरी कारो का कलेक्शन है जिसमें 600 Rolls-Royce, 300 Ferrari, 11 McLaren, F1S, 6 Porsche, 962 MS और Jaguars जिसकी तो गिंती भी नहीं है दोस्तो अगर हम केवल इनकी कारों की ही कीमत का अंदाजा लगाएं तो ये होगी करीब 341 अरब रूपए और नमबर 3 पर है इनके प्राइवेट जेट का कलेक्शन बुरुनेई के सुल्तान के पास अपना प्राइवेट जेट बोहिंग 747-400, बोहिंग 767-200 और Airbus A340-200 है दोस्तो इनका प्राइवेट जेट 747-400 किसी महल से कम नहीं है ये जेट सोने की परस से जड़ा हुआ है और इस जेट में ऐसो अराम के सारी सूधाय मौजूद है दोस्तो इन सब के अलावा अगर हम इनके कुछ सबसे महंगे खर्चे देखें तो उस पर सबसे टॉप पर आता है इनका हेयर कट इनके एक हेयर कट का खर्चा करीब 35 लाख रूपयों का है दोस्तो इन सब के अलावा सुल्तान के कई अंगिनत खर्चे हैं जिनको एक ही वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है तो दोस्तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओल पर सिलेक्ट जरूर कर लें तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद